आपका पहला प्रश्न है, वर्ष 1906 ईस्वी में किसने कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? A Dadabhai Naoroji, B Morarji Desai, C Vipin Chandrapal, D Gopal Krishna Gokhale. आपका सही उत्तर है ए दादाभाई नौरोजी। आपका दूसरा प्रश्न है, मोहम्मद गौरी किस वंश से संबंध रखते थे? ए शंसबनी वंश से, बी गौरी वंश से, सी चंदेल वंश से, डी चौल वंश से। आपका सही उत्तर है ए शंसबनी वंश से। आपका तीसरा प्रश्न है, भारत का पहला मुस्लिम शासक कौन था जिसने हिंदुओं से जजिया कर न लेने का आदेश दिया था? A Alauddin Khilji, B Alauddin Hasan Bahman Shah, C Akbar, D Muhammad Ghori. आपका सही उत्तर है बी अलाउद्दीन हसन बहमन शाह। आपका चौथा प्रश्न है, महाराजा रणजीत सिंह ने विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किस शासक से प्राप्त किया था? A Ahmad Shah Abdali, B Maharaja Ranjit Singh, C Shah Shuja से, डी महाराजा सुरजीत सिंह। आपका सही उत्तर है सी शाह शुजा से। आपका पांचवा प्रश्न है, किसने संस्कृत पंडितों की सहायता से भगवद गीता एंड योग वशिष्ठ का अनुवाद फारसी में किया था? A Dara Sahni, B Dara Shikoh, C Veer Dara, D Firoz Khan. आपका सही उत्तर है बी दारा शिकोह। आपका छठा प्रश्न है, बिहार के पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना था? ए पत्थर का, बी लकड़ी का, सी ईंटों का, डी मिट्टी का। आपका सही उत्तर है बी लकड़ी का। आपका सातवां प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था? ए वर्ष 1802 में, बी वर्ष 1806 में, सी वर्ष 1810 में, डी वर्ष 1819 में।
आपका सही उत्तर है बी 1806 में। आपका आठवां प्रश्न है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? A sodium bicarbonate, B phosphorus, C sodium chloride, D sulphur. आपका सही उत्तर है सी सोडियम क्लोराइड। आपका नौवां प्रश्न है, लावणी और तमाशा किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? ए गुजरात राज्य में, बी केरल राज्य में, सी महाराष्ट्र राज्य में, डी मध्य प्रदेश राज्य में। आपका सही उत्तर है सी महाराष्ट्र राज्य में। आपका दसवां प्रश्न है, चंद्रयान तीन का कुल वजन कितना था? ए 2200 kilogram, B 3400 kilogram, C 3100 kilogram, D 3200 kilogram. आपका सही उत्तर है डी 3200 किलोग्राम।